वीर्यनाश करने के बाद आप लोगों को खुशी तो बहुत होती होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि इस खुशी के पीछे जो कठिनाइयाँ आपके जीवन में आगे आने वाली हैं, उन चीज़ों का आपको बिल्कुल भी नहीं अंदेशा है। अंदेशा होगा भी कैसे, क्योंकि मज़े में आप इतने व्यस्त हैं कि आपने कभी ये जानने की कोशिश ही नहीं की जो आप लोग कर रहे हैं इसका नुकसान क्या-क्या हो सकता है। लेकिन हमें नुकसानों से क्या, हमें सिर्फ और सिर्फ दो सेकंड, तीन सेकंड या दस सेकंड के मज़े के चक्कर में हमें नुकसानों से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हम पूरी ज़िंदगी बाईस साल, इक्कीस साल, पंद्रह साल हम जवान ही रहने वाले हैं। अगर बात करें जवानी की तो आप सभी लोगों को पता ही होगा कि हमारे देश में कितने बड़े-बड़े योद्धा, कितने बड़े-बड़े राजा पैदा हुए और इस दुनिया से चले गए। तो आप ये सोचिए कि तुम किस खेत की मूली हो। जिस जवानी पर आप लोग कूद रहे हैं और बिना सोचे समझे वीर्य का नाश कर रहे हैं, आपको ये नहीं पता है कि आगे चल के जो आपके सामने मुसीबतें आने वाली हैं उनका आपको आइडिया भी नहीं है। तो जिन चीज़ों का आपको आइडिया नहीं है, मैं आपको दो तीन चीज़ ऐसी बता देता हूँ, शायद आपके दिमाग में कुछ चीज़ें आ जाएं। सबसे पहला, आपका दिमाग कमज़ोर हो जाएगा, सोचने की शक्ति, समझने की शक्ति कम हो जाती है, चीज़ें भूलने लगते हो और फिर हम ब्लेम डालते हैं किसी और चीज़ पे। लेकिन हमें पता है कहीं ना कहीं हम जानबूझकर भी अपनी प्रॉब्लम्स को इग्नोर करते हैं। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम, शारीरिक कमज़ोरी। मानसिक तो कमज़ोरी होगी ही, लेकिन शारीरिक कमज़ोरी भी होगी। अगर आप ज़्यादा वीर्य व्यस्त किएंगे तो आने वाले टाइम में आपकी शारीरिक कमज़ोरी भी बढ़ेगी। तीसरी प्रॉब्लम और सबसे ख़तरनाक मैं मानता हूँ इस प्रॉब्लम को, वो है जनरेशन वाली। अगर आपकी शादी हो जाती है और उसके बाद आप अपने बच्चे पैदा करने के बारे में सोचते हैं तो आपकी वीर्य में इतनी ताकत रह ही नहीं जाती कि आप एक नए बच्चे को जन्म दे सकें। तो इसीलिए आप फिर नए-नए डॉक्टरों के पास जाते हैं, तरह-तरह की दवाइयाँ खाते हैं, फिर होता क्या है, जो हालत आपकी अभी है उससे भी बदतर हो जाती है। तो इसीलिए अगर अभी संभल गए तो आपका भविष्य सही होगा। और ज़्यादातर उन लोगों का भविष्य ख़राब होता है जो आज पर काम नहीं करते, क्योंकि आज में से ही कल निकलेगा। हम जब भी ये सोचते हैं कि हम कल करेंगे, हम बाद में करेंगे, कल कभी होता ही नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ साइकोलॉजी में है कल। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कोई कल नहीं होता, जो भी होता है प्रेजेंट मोमेंट ही होता है। अगर आपने अभी अपना सही कर लिया तो आने वाला जो टाइम है वो आपका बहुत बेहतर होगा। तो आने वाले टाइम को बेहतर बनाने के लिए हमें स्ट्रगल भी करना होगा, हमें मेहनत भी करनी होगी, हमें बैड हैबिट जो हमें डली हुई है वो भी छोड़नी होगी। बस प्रॉब्लम यहीं पर आ जाती है। जब भी स्ट्रगल या मेहनत या अपने मन पे काबू करने वाली बात का जिक्र हुआ, आप लोग वीडियो बंद करके भागने लगते हो, क्योंकि यहाँ भी आपका मन है, यहाँ भी आपका मन आपको बोल रहा है कि वीडियो को बंद कर, ये बेकार की बातें हैं, बकवास बातें हैं, तू अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश है, मज़े ले रहा है, घूम रहा है, फिर रहा है, सिगरेट पी रहा है, तंबाकू खा रहा है, सारे काम कर रहा है, और ज़िंदगी में चाहिए क्या, ये वीडियो वीडियो बेकार की बातें हैं, ज्ञान देने वाले बहुत मिल जाएंगे। सबसे पहले आपका मन आपसे यही कहेगा और फिर आप क्या करेंगे, वीडियो को बंद कर देंगे, बात खत्म। देखो दोस्तों, मेरा कुछ नहीं है, मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ में शेयर करता रहता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करता रहता हूँ। मैं सोचता हूँ कि लोग मुझसे कुछ सीखें, मेरी बातों, मेरी बात अगर एक हज़ार ने सुनी है और एक भी इस चीज़ में कामयाब होता है और सही रास्ते पर चलता है तो मेरी मेहनत वसूल है। तो दोस्तों, अगर आप वीर्यनाश करते हैं, उल्टी सीधी मूवीज़ देखते हैं, तो इसमें नुकसान आप लोगों का ही है, किसी और का नुकसान बिल्कुल भी नहीं है। ज़रा सोचिए आप, अगर आप यही लत, आप एडिक्टिव हो जाते हैं इस चीज़ के, आप बिना पोर्न वीडियोस देखे बिना नहीं रह सकते, मास्टरबेट किए बिना नहीं रह सकते, तो आप ये सोच के देखिए कि आपका मन कितना कमज़ोर है। क्या आप लाइफ में कभी भी कोई ऐसा डिसीजन ले पाएंगे जिससे कि आप अपने आने वाले भविष्य को बेहतर बना सकें? तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि सारा खेल मन का ही है। रणभूमि में युद्ध करने से पहले मनोभूमि में युद्ध करना बहुत ज़रूरी है। किसी भी लड़ाई को लड़ने के लिए सबसे पहले आपका मन पूरी तरीके से तैयार होना चाहिए। अगर आपकी तैयारी नहीं है तो हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं कि आप उसमें कभी भी नहीं जीत सकते। दोस्तों, अगर आपका मन कमज़ोर नहीं है तो आप कर सकते हो। और मन कमज़ोर कब होता है? जब आप इस चीज़ को नहीं चाहते। मान लीजिए आप ऊपर ऊपर से तो चाहते हो कि हाँ मैं ये करूँगा, लेकिन मन आपका रिजेक्ट कर देता है कि नहीं, नहीं करूँगा, तो आप उस चीज़ को कभी भी नहीं कर सकते। दो तरह की फीलिंग होती है हमारे पास। सबसे पहली, अगर हम किसी की वीडियो देखते हैं, वीडियो देखते ही हम एकदम से मोटिवेट हो जाते हैं, उसको बोलते हैं ताव, यानी ये बहुत ज़्यादा ताव में आ गया, और वो ताव बहुत ही जल्दी ठंडा भी हो जाता है। और एक होता है भाव, तो ताव तो बहुत जल्दी उतर जाता है नशा किसी भी चीज़ का, लेकिन भाव अगर आपको फीलिंग के साथ में कुछ आपके दिमाग में आया कि हाँ मुझे ये करना है, तो फिर आप अपने आप को नहीं रोक सकते। आपने कहीं कभी ना कभी ये फील किया होगा, अभी आप बचपन में या कभी भी आपको कोई ऐसी चीज़ चाहिए जिसके साथ फीलिंग्स जुड़ी हुई हैं, तो उसमें होता क्या है कि आप अपने आप को नहीं रोक सकते, आपको हर हाल में वो चाहिए ही चाहिए। तो इसी तरह से अगर आपको अपनी लाइफ में कुछ करना है या आप अपनी लाइफ में किसी भी बुरी आदत को छोड़ना है, तो उसके साथ अगर फीलिंग नहीं जुड़ेंगी आपके साथ में, थॉट के साथ में फीलिंग नहीं जुड़ेंगी, जब तक आप वो काम नहीं कर पाएंगे। ऊपर ऊपर लेवल से आप सोचोगे कि हाँ मैं करूंगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि कर पाओगे। तो आपको करना क्या है कि किसी भी आदत को छोड़ने के लिए, किसी आपको पता है कि आप जो काम कर रहे हैं उससे आपको साइड इफेक्ट हो सकता है, तो उसके बारे में पढ़ना शुरू कर दो आज से ही। यूट्यूब पे वीडियोस देखना शुरू कर दो कि इसके साइड इफेक्ट क्या है और अगर मैं इसको छोड़ता हूँ तो इससे मुझे क्या-क्या बेनिफिट मिलता है। जितना ज़्यादा हो सके उसके, उसके बारे में पढ़ो, नॉलेज इकट्ठी करो। देखना आप खुद ब खुद उस चीज़ को छोड़ दोगे, किसी को समझाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको कि आप इस चीज़ को छोड़ दो। तो आज से सब ये प्रॉमिस करो कि आज से कोई गलत काम नहीं करोगे, और कभी अगर कोई गलत काम आपसे हो भी जाता है तो आप उसकी तुरंत माफ़ी मांगोगे अपने आप से और दोबारा से खड़े होके दोबारा से उस राह पे चलोगे। तो ये आप प्रॉमिस करो सब, और अपना नाम और अपनी डेट आज से ब्रह्मचारी पालन शुरू करेंगे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। दोस्तों, वीडियो के नीचे एक लाइक कलर का बटन है, उसको लाइक ज़रूर कर देना, और सब्सक्राइब का बटन है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर आपको हेल्थ से रिलेटेड आर्टिकल पढ़ना पसंद है तो W W W Ultra hub dot in पर जा, जाकर आप हमारे आर्टिकल्स भी पढ़ सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में इसी चैनल पर बहुत ही जल्द। जब तक के लिए thank you so much, take care and bye bye.